नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। कल वॉलीबॉल में भारत और पाकिस्तान के बीच खेला जाएगा एक बहुत अहम मुकाबला जो डिसाइड करेगा फिफ्थ और सिक्स्थ पोजीशन। तो दोस्तों, अगर भारत को एशियन गेम्स में फिफ्थ पोजीशन पर ख़त्म करना है तो कल पाकिस्तान को हराना पड़ेगा और पाकिस्तान को हराना बेहद मुश्किल रहेगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि मेरे पास कुछ डिटेल्स है जो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले पाकिस्तान की रैंक यहां पर 51 है और भारत की रैंक 73 है वर्ल्ड में। चलिए रैंक मैटर नहीं करती, अब आप ये बोलेंगे, मैं भी एग्री करता हूं इस चीज से। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, भारत और पाकिस्तान के बीच 2018 और 2019 में मैच हुआ था, जिसमें पाकिस्तान 3-2 से जीत गया था और 2018 में भी 3-1 से जीत गया था। वो मैच भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थे उस समय। और मैं आपको ये भी बता दूं, अब आप बोलेंगे कि भाई भारत की रिसेंट फॉर्म अच्छी है, भारत ने चाइनीज ताइपाई को हराया, भारत ने कोरिया को हराया, भारत ने कंबोडिया को हराया और इराक को भी हराया अपने पिछले 5 मैच में। मैं कहूंगा हाँ जी भाई सही बोला, लेकिन मैं आपको बता दूं यहां पर पाकिस्तान की टीम ने भी कोरिया को हराया, चाइनीज ताइपाई को हराया है, मंगोलिया को हराया है और बहरीन की टीम को भी हराया है। तो अब यहां पर आप बोलेंगे कि भाई ये तो हेड टू हेड बराबर हो गया, मैं बोलूंगा ऑब्वियसली। तो दोस्तों यहां पर अभी फिलहाल इस टूर्नामेंट में पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं भी ज़बरदस्त और काफ़ी तगड़े भी देखने में है, फिजिकली भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और गेम प्ले भी उनका काफ़ी अच्छा है। मैं पाकिस्तान की तारीफ नहीं कर रहा हूं, मैं कभी उनकी तारीफ कर ही नहीं सकता, लेकिन मैं बस फैक्ट आपको बता रहा हूं कि ये मैच बहुत टफ होगा, बहुत हार्ड होगा। पाकिस्तान भी कतार से हार गया, कतार तो वैसे भी और भी बेस्ट टीम है राइट जापान के बाद, लेकिन पाकिस्तान कतार से हारा, भारत जापान से हारा। इनके बीच कल मैच शाम 4 बजे खेला जाएगा। और मैं ये बता दूं आप लोगों को, अगर भारत गलती से हार जाता है तो कृपया करके हेट ना फैलाएं हमारी वॉलीबॉल टीम के खिलाफ। क्यों? इसके भी क्योंकि भाई रीजन है, क्योंकि भारत ने अब तक बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। India really played well, did well in volleyball Asian Games. और क्रिटिसाइज करने से चीजें खराब होती हैं, डिमोटिवेट होते हैं अपने एथलीट, राइट। तो डिमोटिवेट नहीं करना, उनको बूस्ट करना है ताकि अगले और टूर्नामेंट में वो अच्छी तैयारी से आएं। वो हमारे लिए खेलने आते हैं और हम ही उनको डिमोटिवेट करेंगे तो कैसे काम चलेगा। ठीक है दोस्तों, कल मिलते हैं इसके मैच में। ये मैच बेहद शानदार होगा, ज़बरदस्त होने वाला है। उम्मीद करेंगे भारत फिफ्थ पोजीशन पर ख़त्म करे और एक अच्छे रैंक के साथ वापस घर आए वॉलीबॉल की टीम। चलिए दोस्तों, ऐसी और एशियन गेम्स की अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, देखते रहिए pahadi brothers. जय हिंद, जय भारत।